नमस्कार, स्वागत है आपका देवभूमि समाचार पर। मैं हूं आपके साथ SweetyDixit। रुख करेंगे उत्तराखंड की अहम जानकारियों की ओर। पूर्व मुख्यमंत्री और महाराष्ट्र के पूर्व राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने सीएम धामी को नसीहत दी है। भगत सिंह कोश्यारी ने सीएम धामी को नौकरशाहों के पेच कसने की सलाह देते हुए कहा कि अधिकारी एसी कमरों के बजाय फील्ड पर उतरे। तो भगत सिंह कोश्यारी की सलाह है सीएम धामी को और उन्होंने कहा है कि फील्ड पे उतर के देखिए कि क्या कुछ हालात है, एसी कमरों में मत बंद रखिए, मत रहिए बंद। और सीएम धामी को ये सलाह दी गई है भगत दा की तरफ से। और बता दें उन्होंने कहा है कि नौकरशाहों के पेच कसने की ये सलाह दी गई है। देहरादून में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने बड़ी पहल की है। दरअसल सीएम धामी ने सचिवालय में विधानसभावार विकास कार्यों की समीक्षा की है। इस दौरान सीएम धामी ने गतिमान लंबित कार्यों और विकास परक योजनाओं की समीक्षा की। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी आज आपदा प्रबंधन केंद्र पहुंचे, जहां उन्होंने अधिकारियों के साथ चारधाम की यात्रा के मद्देनजर समीक्षा बैठक ली। सीएम धामी ने यात्रा से पहले की तैयारियों का जायजा लेते हुए अधिकारियों को चारधाम की यात्रा पर आने वाले यात्रियों और यात्रा सुविधा को लेकर व्यवस्था दुरुस्त करने के निर्देश दिए।
सभी सातों जनपदों में लगभग 16 इंसिडेंट्स क्रिएट किए थे, जिसमें भूस्खलन था, भूकंप भी हमने रिक्टर स्केल पे 6.8 के मैग्नीट्यूड का दिखाया था। साथ ही साथ बाढ़ की स्थिति हरिद्वार में थी, रोड ये बस एक्सीडेंट भी हुआ था, बस हमारी नदी में गिरी थी और स्टैम्पीड की घटना भी हमने इसमें की थी, क्योंकि जहां हमारे ट्रैकिंग रूट्स हैं, जैसे वो चाहे यमुनोत्री हो चाहे केदारनाथ हो, अगर बहुत ज़्यादा इनफ्लो टूरिस्ट का होता है तो स्टैम्पीड की भी एक संभावना बनी रहती है। स्टैम्पीड को किस तरीके से रोका जा सकता है होने से, और अगर होता है तो किस तरीके से कंट्रोल किया जा सकता है, पैनिक लोगों में ना हो, इसलिए सबसे ज़रूरी है कि प्रशासन की ओर से एक स्टेटमेंट दे दी जाए, पब्लिक एड्रेस सिस्टम हमारे बिल्कुल वहाँ पर कार्यरत हों, हमारे लोग वहाँ पर हों जो एग्जिट और एंट्री पॉइंट्स पर इनफ्लो ऑफ टूरिस्ट को कंट्रोल कर सकें। तो इन सभी चीज़ों को आज मॉक ड्रिल के माध्यम से चेक किया गया है।
मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने गुरुवार को श्री केदारनाथ धाम के सेवादार सदस्यों के दल के वाहनों का फ्लैग ऑफ किया। इन सेवादारों की तरफ से केदारनाथ यात्रा मार्ग पर 21 से 25 अप्रैल तक श्रद्धालुओं के लिए उत्तराखंड के मुख्य सेवक के नाम पर भंडारे का आयोजन किया जाएगा। साथ ही 24 और 25 अप्रैल को हेलीकॉप्टर से पुष्प वर्षा भी की जाएगी। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा है कि उत्तराखंड की चारधाम यात्रा के लिए श्रद्धालुओं की सुविधा के दृष्टिगत सभी तैयारियां की गई है।
बाबा केदार की कृपा से, भगवान बद्री विशाल की कृपा से, हमारे सभी देवी देवताओं के सभी धामों की कृपा से ये यात्रा हमारी बहुत ऐतिहासिक होगी। बहुत लोगों के अंदर उत्साह है, जोश है, आस्था है, श्रद्धा है। पूरे देश के लोग लगातार बुकिंग करवा रहे हैं। 16 लाख के लगभग लोगों के अभी तक पंजीकरण हो गए हैं। ऑफलाइन भी चल रहा है, ऑनलाइन भी चल रहा है और बहुत सारे स्वयंसेवी संगठन, सामाजिक संगठनों के लोग, सामाजिक लोग, सेवादार सभी अपने अपने स्तर पर काम कर रहे हैं। कोई भंडारा चला रहा है, कोई सेवा के काम कर रहा है। मैं सभी का धन्यवाद करता हूँ। सब लोग यात्रा को सफल बनाने के लिए आगे आ रहे हैं।
गंगोत्री यमुनोत्री धाम की ज़िम्मेदारी भी मंदिर समिति को दिए जाने के मामले में अब राजनीति तेज हो गई है। विपक्ष के साथ साथ बीजेपी के विधायक भी सरकार को गंगोत्री यमुनोत्री मंदिर को भी मंदिर समिति के हवाले करते हुए व्यवस्था बनाने की मांग कर रहे हैं।
दो धामों की व्यवस्था द्वारा वो संचालित होती है। ये ठीक है कि गंगोत्री यमुनोत्री की व्यवस्थाएँ भी शासन द्वारा एक पद्धति के आधार पर चलती हैं, खासतौर पर वहाँ एसडीएम है, सब प्रशासनिक अधिकारी उसको देखते हैं। ठीक है, अनेकों सुझाव आएँगे, भविष्य में सुझावों पर विचार करेंगे। अभी इस प्रकार का विचार सरकार के ना हमारे पास आया है और ना हमने सरकार को दिया है।
लेकिन सर सोचेंगे कुछ इस तरह की बात होगी चार धाम मंदिर समिति एक ही आदमी चारों मंदिर।
दोनों व्यवस्थाएं चलती मैं चाहता हूँ कि मंदिर समिति के लोगों द्वारा प्रस्ताव है तो सरकार विचार करेगी।
आगामी नगर निकाय और नगर निगम चुनाव को लेकर कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा ने पार्टी के जिला अध्यक्ष, नगर अध्यक्ष साथ ही पूर्व में प्रत्याशी और वर्तमान में मेयर और निकाय अध्यक्ष के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए बैठक की। उन्होंने कहा है कि निकाय चुनाव में पार्टी को बड़ी जीत दिलाने के लिए आज से समीक्षा की जा रही है, जिससे जिताऊ प्रत्याशियों को चुनाव मैदान में उतारते हुए निकायों को, निकायों पर कांग्रेस प्रत्याशियों तो कब्जा हो सके।
जूम मीटिंग्स हैं हमारी अपने अध्यक्ष गणों से और उसी की जो नगर निकाय और नगर पंचायत के चुनाव हैं उसकी तैयारी को लेकर हमने अपने कुछ शेड्यूल्स बनाए हैं, उनको लेकर हम अपने वर्कर्स से चर्चा करेंगे और आगे को किस तरीके से हमको तैयार रहना उन सभी में फीडबैक भी ले रहे हैं और यहाँ से जो हमने प्लानिंग की है वो उनसे शेयर भी करेंगे।
कर्नाटक चुनाव को लेकर प्रदेश के कांग्रेस नेता भी सक्रिय दिखाई दे रहे हैं। कांग्रेस के तमाम नेताओं को कर्नाटक चुनाव प्रचार के लिए भेजा गया है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा ने कहा है कि चुनाव के लिए तमाम नेताओं को कर्नाटक भेजा जा रहा है, जिसमें उपनेता प्रतिपक्ष भुवन कापड़ी, काजी निजामुद्दीन समेत पार्टी के विधायक और वरिष्ठ नेताओं को भी भेजा जा रहा है।
हमारे यहाँ से बहुत सारे लोग हैं, भुवन कापड़ी कल वहाँ पहुँच रहे हैं, प्रकाश जोशी जी और बहुत सारे सीनियर लीडर्स वहाँ ऑलरेडी काम कर रहे हैं। उत्तराखंड से अभी और लोगों की लिस्ट भी हमारे यहाँ से जा रही है। काजी निज़ामुद्दीन वहीं सक्रिय हैं, वहीं हमारे प्रकाश जोशी जो पूर्व एआईसीसी के सचिव वहीं हैं, भुवन कापड़ी इत्यादि कुछ विधायकों की।
राज्य में लगातार जंगलों में आग लगने की घटना सामने आ रही है, जिसको लेकर सरकारी सिस्टम ठप पड़ गया है। सरकार जंगलों में लग रही आग पर अधिकारियों से गंभीरता से कार्रवाई करने के निर्देश दे रही है, तो वहीं विपक्ष ने जंगलों में लग रही आग को लेकर सरकार का फेलियर बताया है।
देखिए, सरकार तो केवल मैंने कहा ना कि सरकार के मंत्री एसीआर पावर मांगने में मस्त हैं और आपके पीसीसीएफ जो हैं, दो दो पीसीसीएफ इस प्रदेश में है, उनका सरकार उनको नहीं सुलझा पा रही, उस झगड़े को नहीं सुलझा पा रही है। ये सरकार तो झगड़े में ही पैदा हुई और झगड़े में ही निपट जाएगी, देखेगा आने वाले समय में। कहाँ पर काम कर रही है? कितना बड़ा दुर्भाग्य है कि करोड़ों की संपत्ति का नुकसान और वन वन संपदा का नुकसान हो रहा है, जैविक विविधता का नुकसान हो रहा है, लेकिन सरकार के कोई मतलब ही नहीं है। वो तो उलझे हुए हैं कि कौन पीसीसीएफ होगा कौन नहीं होगा। वो लोग तो उलझे हैं कि किसकी सीआर कौन लिखेगा कौन नहीं लिखेगा, इसी काम में उलझे हुए हैं। सरकार नाम की चीज कोई इस प्रदेश में है?
चारधाम यात्रा के मद्देनजर कर्णप्रयाग में एसडीआरएफ, आईटीबीपी, फायर पुलिस, परिवहन विभाग, आपदा प्रबंधन और स्वास्थ्य विभाग की टीमों ने मिलकर मॉक ड्रिल किया। चटवा पीपल में मॉक ड्रिल के तहत एक बस अनियंत्रित होकर 100 फीट गहरी खाई में गिर गई, जिसमें सात लोग घायल हो गए और एक गंभीर रूप से घायल हो गया है। घटना की सूचना पर एसडीआरएफ, आईटीबीपी, फायर पुलिस, परिवहन विभाग, आपदा प्रबंधन और स्वास्थ्य विभाग की टीमों ने मौके पर जाकर घायलों को खाई से निकालकर 108 के माध्यम से अस्पताल ले जाया गया। सीएमओ राजीव शर्मा ने बताया कि यात्रा को लेकर स्वास्थ्य विभाग पूरी तरीके से तैनात है। तो ये मॉक ड्रिल की तस्वीरें हैं जो आपके साथ साझा करें। चारधाम यात्रा शुरू होने वाली है, इसके मद्देनजर मॉक ड्रिल की जा रही है और चारधाम यात्रा में किसी तरीके की कमी ना हो, अगर कोई घटना भी घट जाती है तो उस दौरान किस तरीके से तमाम प्रबंधन जो द्वारा जो है किस तरीके से सतर्क रहा जाए और कैसे कार्य किया जाए, इसी को लेकर निरीक्षण किया गया है। इसी के साथ साथ सीएमओ तरफ सीएमओ की तरफ से बताया भी गया है कि सभी स्वास्थ्य विभाग की जितने भी लोग हैं वो तैनात है और पूरी नजर जो है वो इस बार चारधाम यात्रा पे रखी जाएगी। चाहे एसडीआरएफ हो, आईटीबीपी के जवान हो, तमाम जवान इस चारधाम यात्रा के मद्देनजर तैयार रहेंगे ताकि किसी को कोई कमी ना आए और सुगम से ये यात्रा पूरी हो जाए।
और हरिद्वार में दो अपराधियों को जिला बदर किया गया। लक्सर के आमिर और उस्मान को एक महीने के लिए जिला बदर किया गया है। बता दें कि धर्मनगरी हरिद्वार में पेशेवरों के पर कतरने का काम किया जा रहा है। इसी कड़ी में दर्जनों को बीते एक महीने में तड़ीपार किया गया है। साथ ही जिला बदर गुंडों को हरिद्वार सीमा से बाहर रहने की चेतावनी दी गई है। तो ये तस्वीरें हैं, ये दो शख्स हैं जिनको जिला बदर किया गया है। इसी के साथ चेतावनी भी दी गई है इनको हरिद्वार से बाहर रहने की और इसके साथ साथ दर्जन भर और बदमाश है जिन पे कार्रवाई की गई है और ये एक्शन जिला प्रशासन द्वारा लिया गया है। और हरिद्वार की ये तस्वीरें हैं जो आपके साथ साझा कर रहे हैं। दो अपराधी को जिला बदर किया गया है। ये अपराधी टीवी स्क्रीन पर आपके जो नजर आ रहे हैं, एक महीने में तड़ी पार किया गया है, एक महीने के लिए तड़ी पार किया गया और ये भी कहा गया, ये भी चेतावनी दी गई है कि बॉर्डर से अंदर ना आए। ये जिला बदर की तस्वीरें हैं, चेतावनी के साथ साथ इनको एक महीने के लिए बाहर किया गया है। और लक्सर के डूंगरपुर गांव में स्थित राजकीय प्राथमिक विद्यालय में एक आठ साल के मासूम को बेल्ट से पीटने का मामला सामने आया है। पिटाई का आरोप स्कूल के एक टीचर पर लगा है। आरोप है कि टीचर चंद्र किरण अनुसूचित जाति के बच्चों के साथ भेदभाव करता है और उन्हें बेरहमी से पीटता है, जिस कारण कई बच्चे स्कूल जाना बंद कर दिए हैं। मामले में पीड़ित बच्चों के परिजनों ने थाने में तहरीर देकर आरोपी शिक्षक के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। वहीं मामले में शिक्षा ब्लॉक समन्वयक ने कहा है कि एक बच्चे की पिटाई की शिकायत आई है। मामले की जांच के बाद विभागीय कार्रवाई की जाएगी। और फिलहाल वक्त हो चला है छोटे से ब्रेक का, जल्द लौटेंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आपका। खबरों में आगे बढ़ेंगे। कुछ प्राइवेट स्कूलों की तरफ से एनसीईआरटी की किताबों की जगह प्राइवेट प्रकाशन की महंगी किताबें लेने के लिए छात्रों पर दबाव बनाने की शिकायत पर खटीमा तहसीलदार ने प्राइवेट स्कूलों में छापेमारी की। इस दौरान एक प्राइवेट स्कूल सिटी कॉन्वेंट में एनसीईआरटी की किताबें की जगह प्राइवेट प्रकाशन की महंगी किताबें पाए जाने पर तहसीलदार ने कड़ी कार्रवाई की बात कही है। तो ये तस्वीरें हैं जब स्कूल में सिटी कॉन्वेंट स्कूल में छापेमारी चल रही है और प्रकाशन की किताबें जो है वो अभिभावकों को दी जा रही है, बच्चों को दी जा, दी जा रही है, जिसके बाद शिकायत जैसे प्रशासन को मिली, मौके पे पहुंचे और छापेमारी की गई है। और किस तरीके से उनके द्वारा हर किताब को जांचा जा रहा है, क्योंकि एनसीईआरटी की किताब की जगह ये प्राइवेट स्कूल जो है, सिटी कॉन्वेंट स्कूल नाम है इस प्राइवेट स्कूल का, वो प्रकाशन की किताबें बेच रहा है, जिसके चलते ये काफी महंगी पड़ रही है अभिभावकों को। और एनसीईआरटी की किताबों की जगह ये प्राइवेट किताबें जो है वो मिल रही है बच्चों को। निजी स्कूलों में ये काम चल रहा है, जिसके चलते ही छापेमारी की गई है।
तो महँगी किताबों से जुड़ा हुआ ये पूरा मामला है। इससे पहले भी कई किताबों के मामले निकल के सामने आए थे। अब देखिए एक बार फिर से खटीमा से ये तस्वीरें सामने आई है, जहाँ पे एनसीईआरटी की किताबों की जगह प्रशासन की किताबें नीचे स्कूल द्वारा बेची जा रही है। और रामनगर में संसाधनों की कमी के चलते खनन और लकड़ी माफिया लगातार वन निगम और वन कर्मियों पर हमला बोलने के साथ ही सरकारी संपत्तियों को भी क्षति पहुँचा रहे हैं। ऐसा ही एक मामला फिर सामने आया है जब वन विका, वन विकास निगम का गश्ती दल जंगल में गश्त कर रहा था। इसी बीच निगम कर्मचारियों की तरफ से जंगल से लिप्टिस का अवैध कटान कर डनलप में ले जा रहे लकड़ी तस्करों को कर्मचारियों ने रोका तो तस्करों ने उनके साथ अभद्रता करने के साथ ही सरकारी कार्य में बाधा पहुंचाई गई, जिसकी सूचना कर्मचारियों ने प्रबंधन खनन शेर सिंह को दी, जिसके बाद मौके पर पहुँचे और तस्करों द्वारा उनके साथ भी अभद्रता की गई। Mussoorie traders and welfare association ने मसूरी के होटल में बैठक आयोजित की, जिसमें एसडीएम नंदन कुमार ने शिरकत की। इस मौके पर मसूरी ट्रेडर्स वेलफेयर एसोसिएशन के अध्यक्ष रजत अग्रवाल, महामंत्री जगजीत कुकरेजा, कोषाध्यक्ष नागेंद्र उनियाल ने एसडीएम को मोमेंटो देकर स्वागत किया और मसूरी माल रोड के साथ बाकी समस्याओं को लेकर एक ज्ञापन दिया। तो एसडीएम को ये ज्ञापन सौंपा गया है, किस तरीके से माल रोड में जो भी कमी है उसको लेकर ये ज्ञापन सौंपा गया है और इसी के साथ मोमेंटो भी दिया गया है, जिसकी तस्वीर आपके साथ साझा कर रहे हैं। बता दें कि एसडीएम नंदन कुमार ने शिरकत की है इस पूरे कार्यक्रम में और उनका स्वागत कर उनको मोमेंटो भी दिया गया है और इसके साथ कई समस्याएँ जो है उनसे अवगत कराया गया है। माल रोड में क्या समस्या है ये इसको लेकर अवगत कराया गया है। ट्रेडर्स एंड वेलफेयर एसोसिएशन की तरफ से यह कार्यक्रम रखा गया था। उधम सिंह नगर के सीमांत क्षेत्र खटीमा में पिछले चार या पाँच दिनों से लगातार फाइबर लिमिटेड कंपनी के कर, कर्मचारी प्रदर्शन कर रहे हैं। आपको बता दें कि चार से पाँच दिन पहले फाइबर लिमिटेड कंपनी ने 200 कर्मचारियों को बिना कोई नोटिस दिए ही बाहर कर दिया। कर्मचारी रोज आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन उनकी सुनने वाला कोई भी नहीं है।
तो वहीं उत्तराखंड के कार्बेट नेशनल पार्क और उसके आसपास से सटे कार्बेट लैंडस्केप में जंगली जानवर पानी की तलाश में गांवों की ओर रुख न करे, इसके लिए वन विभाग ने मानव निर्मित वाटर होल्स और नेचुरल वाटर होल्स में पानी भरने का कार्य शुरू कर दिया है, जिससे बढ़ती गर्मी में जानवरों को जंगल के अंदर ही पर्याप्त पानी मिल सके। बता दें कि कार्बेट नेशनल पार्क और रामनगर वन विभाग की तरफ से बढ़ती गर्मी को देखते हुए प्राकृतिक और मैन मेड वाटर होल के निर्माण के साथ ही नए और पुराने 150 से ज्यादा वाटर होल में पानी भरने का कार्य आजकल किया जा रहा है। तो जंगल के अंदर ही पानी भरने का कार्य किया जा रहा है और आपको बता दें ये तस्वीर निकल के सामने आ रही है जहां होल्स में पानी भरा जा रहा है और 150 से ज्यादा ये होल्स है जिनमें पानी भरा जा रहा है, जिससे जंगली जानवर जो है वो गांवों की तरफ रुख ना करें। हरिद्वार में भी कुछ ऐसा ही किया गया है। यहाँ पे जंगली जानवरों की सुविधा के लिए राजाजी टाइगर रिजर्व की ओर से कुछ नए वाटर होल भी तैयार किए गए हैं। राजाजी टाइगर रिजर्व के अधिकारियों का कहना है कि वन्य जीवों को पानी की आवश्यकता और उनकी सुविधा को देखते हुए वाटर होल का इस्तेमाल किया जा रहा है और इसके जरिए पानी के गड्ढों को भरा जा रहा है, जिसके वन्य जीवों को पीने के पानी की तंगी से ना गुजरना पड़े। तो बता दें कि हरिद्वार में भी ऐसा कार्यक्रम रखा गया है जहां राजाजी टाइगर पार्क की मुहिम है कि जंगली जानवर जो है वो पार्क से बाहर ना निकले और गांवों में ना जाए, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो दहशत फैलेगी। इससे आपको बता दें कि कई नुकसान भी हो सकते हैं गांवों को, इसलिए क्योंकि गर्मी का वक्त है और ज्यादातर जंगली जानवर जो है वो गांवों का रुख करते हैं पानी के लिए, इसलिए पानी की आपूर्ति के मद्देनजर तमाम होल्स को भरा जा रहा है। और ये ना सिर्फ यहाँ पे हो रहा है बल्कि कार्बेट नेशनल पार्क में भी ये काम किया जा रहा है। मौसम विभाग की भविष्यवाणी सच साबित हुई है। बद्रीनाथ, हेमकुंड साहिब, नीति मलारी में हिमपात की भविष्यवाणी मौसम विभाग ने की थी। निचले इलाकों में बारिश से एक बार फिर से ठंड लौटी है। साथ ही बर्फबारी के चलते बद्रीनाथ धाम में विद्युत आपूर्ति ठप हो गई है। बिजली ठप होने से मास्टर प्लान का काम प्रभावित हो गया है।
ये तस्वीरें हैं जो आपके साथ साझा कर रहे हैं। बता दें दो फीट तक बर्फ जम चुकी है और हर तरफ सिर्फ बर्फ ही बर्फ नजर आ रही है। तमाम जगह जो है बर्फ की चादर से जो है ये चमोली ढक चुकी है और ये तस्वीरें काफी कुछ बयां कर रही है कि एक बार फिर से ठंड लौटती लौटती हुई नजर आ रही है। तो दूसरी तरफ देखिए गर्मी से लोगों को राहत मिली है। यमुनोत्री में भी कपाट खुलने से पहले बर्फबारी हो गई है। आपको बता दें कि 22 अप्रैल को पावन यमुनोत्री के कपाट खुलने हैं। बर्फबारी से आसपास का मौसम सर्द हो गया है, जिसकी तस्वीरें आपके साथ साझा करें किस तरीके से बर्फबारी हुई है और मौसम सर्द हो गया है, जिससे लोग जो है वो घरों के अंदर बैठे हुए हैं। काफी कम लोग जो है घरों के बाहर निकल रहे हैं। तो कपाट खुलने से पहले ये बर्फबारी हो रही है। यमुनोत्री की ये तस्वीर है जो आपके साथ साझा कर रहे हैं। बता दें किस तरीके से बर्फबारी हो रही है और इसी के साथ सिर्फ यहाँ भी, भी नहीं, चमोली में भी बर्फबारी का आलम ही देखने को मिला है, जहां दो फीट तक बर्फ जो है वो जमा हो चुकी है। तो फिलहाल के लिए देवभूमि समाचार में इतना ही। खबरें लगातार जारी है, देखते रहिए इंडिया वॉइस।